संसद सुरक्षा चूक मामले में 14 सांसदों के सस्पेंशन से विपक्षी बुरी तरह बिफरा हुआ है। कांग्रेस ने ऐलान किया है कि जब तक केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह इस मुद्दे पर संसद के दोनों सदनों में बयान नहीं देंगे, तब तक संसद को चलने नहीं दिया जाएगा। उन्होंने बताया कि इस मुद्दे पर सोमवार को विपक्षी दलों की बैठक होगी, जिसमें इस मुद्दे पर साझा रणनीति बनाई जाएगी। कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता और पूर्व केंद्रीय मंत्री जयराम रमेश ने इस मुद्दे पर मीडिया से अपनी रणनीति साझा की। उन्होंने कहा कि जब तक गृह मंत्री संसद के दोनों सदनों में आकर सुरक्षा में हुई चूक के मामले पर बयान नहीं देंगे, तब तक विपक्ष संसद को नहीं चलने देगा। कांग्रेस मुख्यालय में एक आयोजित प्रेस वार्ता में जयराम रमेश ने कहा कि ये बहुत बड़ी घटना है। जब गृह मंत्री टीवी चैनल पर जाकर इस मसले पर बात कर सकते हैं तो संसद में क्यों नहीं? जयराम रमेश ने आगे कहा कि सरकार नहीं चाहती कि इस पर बहस हो। हम इस पर बहस नहीं चाहते हैं, हम इस पर बयान चाहते हैं। विपक्ष चाहता है कि संसद ठीक से चले क्योंकि ये आखिरी सत्र है। उन्होंने कहा, इंडिया गठबंधन में शामिल पार्टियों की सोमवार को फिर बैठक होगी। अगर गृह मंत्री सोमवार को बयान देंगे तो हम उसे स्वीकार करेंगे।
और राज्यसभा में गृह मंत्री से एक बयान मांगा था। लगातार कल यानी कि 14 तारीख और आज 15 तारीख को दोनों सदनों में इंडिया गठबंधन के सारे पार्टियाँ ने एक ही मांग की कि गृहमंत्री सदन में आए और बयान दें। उस पर कुछ सवाल उठेंगे, एक दो घंटे के लिए बहस होगी, उसके बाद सदन की कार्रवाई चलेगी। ये मांग, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। हमेशा जब ऐसे घटना घटते हैं, जो मंत्री से संबंधित हैं उस पर बयान देते हैं, और खास तौर से जब पार्लियामेंट का सत्र चल रहा है, एक संसदीय परंपरा रही है कि मंत्री संसद के अंदर बयान देते हैं, पर हमारे गृहमंत्री इतने बड़े अहंकारी हैं कि वो टीवी चैनल में जाते हैं कल शाम को, विस्तार से बात करते हैं इस घटना के बारे में, पर वही बात वो संसद के अंदर बोलने के लिए तैयार नहीं है। हमारे सांसदों ने स्पीकर साहब से लोकसभा में और इंडिया के सांसदों ने राज्यसभा में चेयरमैन साहब से लिखित में मांग की है कि गृहमंत्री आए, बयान दें, कुछ सवाल उठेगा, उस पर कुछ चर्चा होगी और सदन की कार्रवाई चलती रहेगी।